करोड़ों की लागत से बनेगा नवीन बस टर्मिनल। नगर विस्तार पर ग्रहण, विरोध के स्वर हो रहे मुखर। वर्षों से मध्य प्रदेश के सिवनी जिला मुख्यालय के विस्तार के लिए जिले के निर्वाचित सांसदों, विधायकों एवं नगर पालिका अध्यक्षों ने कभी भी गंभीरता से विचार नहीं किया। प्रशासनिक अधिकारी कुछ वर्षों के लिए सिवनी में पदस्थ होते रहे और उन्होंने अपनी मनमर्जी से नगर मुख्यालय में ही तीन बस स्टैंड बना दिए, जिसके कारण राष्ट्रीय राजमार्ग एवं मंडला, बालाघाट, छिंदवाड़ा एवं अन्य जिलों से आने वाली बसों का संचालन नगर की एकमात्र मुख्य सड़क जीएन रोड पर हो रहा है, जिसके कारण हर दिन ट्रैफिक जाम की परेशानियों से आम नागरिकों व स्कूली छात्र छात्राओं को गुजरना पड़ रहा है। हाउसिंग बोर्ड द्वारा पुनर्घनत्वीकरण योजना के अंतर्गत जिला कलेक्टर परिसर, शासकीय कर्मचारियों के लिए नवीन आवास एवं बस टर्मिनल के निर्माण हेतु निविदा प्रक्रिया कर एजेंसियां निर्धारित कर दी गई है, जहां वंशिका कंस्ट्रक्शन तेंदुखेड़ा को वर्तमान में स्थित नगर पालिका के स्वामित्व वाले प्राइवेट बस स्टैंड के पीछे खाली पड़ी भूमि पर नवीन बस टर्मिनल निर्माण के लिए अधिकृत किया जा चुका है। कंपनी 25 करोड़ की लागत से बस टर्मिनल के अलावा शासकीय कर्मचारियों के लिए जेडीए कॉलोनी में चौसठ आवासों का निर्माण करेगी। मिली जानकारी अनुसार अभी तक हाउसिंग बोर्ड एवं कंपनी के मध्य एग्रीमेंट नहीं हुआ है, जिसके चलते कार्य आरंभ नहीं हो पाया है। लगभग एक सप्ताह से नगर में सोशल मीडिया के माध्यम से नवीन बस टर्मिनल स्थल के चयन को लेकर विरोध के स्वर तेज होने लगे हैं। फेसबुक व व्हाट्सएप के माध्यम से युवा मांग कर रहे हैं कि जिले के निर्वाचित जनप्रतिनिधि क्षेत्रीय बस स्टैंड निर्माण की ओर ध्यान दें ताकि नगर का विस्तार एवं विकास हो सके। वर्षों से नगर में क्षेत्रीय बस स्टैंडों के निर्माण की मांग हो रही है, जहां ग्राम बीझावाड़ा में प्रशासन ने लगभग ढाई एकड़ जमीन इस कार्य हेतु आरक्षित कर रखी है। इसके अलावा अकबर वार्ड डालडा फैक्ट्री के सामने खाली पड़ी उद्योग विभाग की सात एकड़ जमीन भी बस स्टैंड बनाने के लिए अनुकूल है, क्योंकि इस क्षेत्र की सड़क से रिंग रोड का निर्माण हो चुका है और जबलपुर, नागपुर, मंडला, बालाघाट व छिंदवाड़ा जाने के लिए बसों को नगर के अंदर प्रवेश ही नहीं करना पड़ेगा। इसके अलावा ग्राम लूघरवाड़ा, डूंडा सिवनी में पूर्व में संचालित बस स्टैंड, नागपुर रोड में पुरानी गल्ला मंडी अथवा कृषि विज्ञान केंद्र की कुछ जमीन भी बस टर्मिनल के लिए अनुकूल है। जबलपुर जैसे महानगर में अब पुराने बस स्टैंड की जगह दमोह नाका में बने बस टर्मिनल से सभी मार्गों की ओर जाने वाली यात्री बसें संचालित हो रही है। यदि सिवनी में भी इसी तरह से क्षेत्रीय बस स्टैंड बना दिए जाए तो न केवल इससे नगर का विस्तार होगा, बल्कि ऑटो रिक्शा चालकों सहित इन क्षेत्रों में निवास करने वाले स्थानीय निवासियों को भी रोजगार मिलेगा। इस मामले में युवा एकजुट हो रहे हैं, जहां जल्द ही प्राइवेट बस स्टैंड के पीछे निर्मित होने वाले नवीन बस टर्मिनल के निर्माण का विरोध आरंभ हो सकता है। युवाओं का कहना है कि करोड़ों रुपए खर्च कर पहले ही इस क्षेत्र में तीन बस स्टैंड निर्मित है, ऐसे में नया टर्मिनल सर्वसम्मति से चुने गए स्थल में बना दिया जाए। फेस।